ज्ञान सरोवर में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है और आज मैं कहानी लेके आई हूँ दो भाई की। तो चलिए कहानी शुरू करती हूँ। एक गाँव में दो भाई रहते थे। उनके बीच सहज बंटवारा हुआ, पर सोने की एक अंगूठी को लेकर दोनों के बीच विवाद हो गया। विवाद के बढ़ने पर दोनों अपनी समस्या लेकर एक संत के पास पहुँचे। संत बोले, अपनी अंगूठी यहीं रख जाओ और कल आना। उनके जाने के बाद संत ने सुनार को बुलाकर उस अंगूठी की प्रतिलिपि तैयार करने को कहा, यानी कि एक वैसी ही और अंगूठी बनाने को कहा और उसका मूल्य स्वयं के पास से चुका दिया। दूसरे दिन दोनों भाइयों के लौटने पर उन्होंने एक एक अंगूठी दोनों को दे दी। दोनों को ही यह लगा कि मात्र उसी के पास अंगूठी है, इसलिए दोनों प्रसन्न होकर अपने अपने घरों को लौट गए तथा दोनों के मध्य संबंध भी सुधर गए, यानी कि दोनों के बीच के जो संबंध खराब हो गए थे अंगूठी को लेके, वो भी सुधर गए। एक दिन आपसी चर्चा में सत्य पता चलने पर वे संत के पास पहुँचे और उनसे ऐसा करने का कारण पूछा। संत बोले, सोना तो तुच्छ चीज़ है, संबंधों का मूल्य अधिक है, उनमें कभी दूरी नहीं आनी चाहिए। दोनों भाइयों ने आपसी विवाद भुला दिया और अंगूठी का मूल्य संत को चुकाकर प्रेम पूर्वक रहने लगे। कहानी तो बहुत छोटी सी है, लेकिन छोटी सी कहानी में बहुत बड़ी शिक्षा छुपी हुई है। शिक्षा ये है, जो कि आप समझ गए होंगे कि कहीं ना कहीं जीवन में कीमती आभूषणों से, धन दौलत से बड़ी चीज़ संबंध है। हमें आपसी संबंध को कभी भी इन चीज़ों के लिए, यानी कि आभूषण, गहने, पैसे, इन सारी चीज़ों के लिए कहीं ना कहीं आपसी संबंध खराब नहीं करने चाहिए। तो आशा है कि आज की ये कहानी भी आपको अच्छी लगी होगी। कल मैं फिर आऊँगी ज्ञान सरोवर में कोई नई कहानी लेकर, अच्छी सी कहानी लेकर, प्रेरक कहानी लेकर। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।